सबसे पहले समझिए एसपी संकरण। एसपी संकरण या एसपी Hybridization. जब किसी परमाणु के बाह्य कोश पर असमान ऊर्जा के एक एस और एक पी ऑर्बिटल आपस में मिलकर एक समान ऊर्जा के दो परमाणु ऑर्बिटल बनाते हैं, तो इस प्रकार बने परमाणु ऑर्बिटल कहलाते हैं एसपी संकर ऑर्बिटल या एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल। और ये घटना या प्रक्रम कहलाती है एसपी संकरण या एसपी Hybridization. एसपी संकरण में अणु की ज्यामितीय संरचना रेखीय होती है, लाइनर होती है और दो सहसंयोजक बंधों के मध्य 180 डिग्री का कोण होता है। उदाहरण के लिए जैसे B E C L two, B E F two, barium chloride, barium fluoride, carbon dioxide और एसिटिलीन, इन अणुओं में एसपी संकरण होता है। समझाने के लिए मैं ये एग्जांपल लेता हूं। BeCl2 में एसपी संकरण। आप जानते हैं BeCl2 अणु में बेरिलियम के एक परमाणु से क्लोरीन के कितने परमाणु जुड़े हुए हैं? दो। अब बेरिलियम परमाणु क्रमांक कितना होता है? चार। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो और दो। जब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे एसपीडीएफ में वन एस टू और टू एस टू ये होता है। आप जानते हैं दूसरे सेल में दो उपकोष होते हैं, टू एस बी और टू पी बी, और टू पी में तीन ऑर्बिटल होते हैं, two p x, two p y और टू पी जेड। इस तरीके से। इसका मतलब ग्राउंड स्टेट में इनका जो पी ऑर्बिटल है, पी उपकोष है, वो रिक्त होता है, कोई इलेक्ट्रॉन नहीं होते, अर्थात इसमें कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है। इससे ये शो करता है कि इसमें बेरिलियम के परमाणु द्वारा क्लोरीन के परमाणुओं से जब रासायनिक संयोग करते हैं, क्योंकि इसके पास कोई भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो रासायनिक संयोग इस स्थिति में नहीं हो सकता। अब देखिए, क्योंकि पहले सेल से दूसरे सेल का ऊर्जा अधिक होती है, तो हम इस तरीके से ये वन एस है जिसमें कितने इलेक्ट्रॉन हैं? दो इलेक्ट्रॉन। ये टू एस है, टू एस में भी दो इलेक्ट्रॉन है, और टू पी में क्योंकि दूसरे ही कोष का है two p x, two p y और टू पी जेड।
फोकस नहीं हो रहा जी।
फोकस नहीं हो रहा।
तो इसमें देखिए, मैं आपको बता रहा था कि ग्राउंड स्टेट में बेरिलियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास इस प्रकार होता है, अर्थात उसमें कोई इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड नहीं है, जो ये शो करता है कि रासायनिक संयोग ऐसे नहीं हो सकता। एक्चुअली जब रासायनिक संयोग होता है तो तब क्या परिस्थिति होती है, टू एस से एक इलेक्ट्रॉन निकलकर टू पी एक्स में चला जाता है, अर्थात एक्साइटेड कंडीशन में बेरिलियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो दो, अर्थात वन एस टू और two S one, two P X one, two P Y zero और टू पी जेड जीरो। और ये वन एस में दो इलेक्ट्रॉन हैं और इस तरीके से two S, two P X, two P Y और two P Z, two S, two P X, two P Y और टू पी जेड। एक इलेक्ट्रॉन इस टू एस से कहां पर पहुंच गया, टू पी एक्स में। तो इस तरीके से दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं और उनकी ऊर्जा एक समान है। ये एक लेवल में जो दिखाए गए हैं, यहां पर देखिए ऊपर नीचे है, लेकिन यहां पर एक लेवल में है। ये शो कर रहा है कि इनकी एनर्जी लेवल बिल्कुल एक समान है। तो यहां पर आप देखेंगे एक एस और एक पी ऑर्बिटल आपस में मिलकर दो एक समान ऊर्जा के परमाणु ऑर्बिटल बनाते हैं और ये कहलाते हैं एसपी संकर ऑर्बिटल, एसपी संकर ऑर्बिटल। ये जो दो एक समान ऊर्जा के एक एस और एक पी ऑर्बिटल आपस में मिलकर दो एक समान ऊर्जा के परमाणु ऑर्बिटल बना रहे हैं, जिनका नाम है एसपी हाइब्रिड ऑर्बिटल। अब ये क्लोरीन के दो परमाणुओं से देखिए कितने परमाणु जुड़े हुए हैं क्लोरीन। क्लोरीन के आप देखेंगे सत्रह का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होता है, दो आठ सात। सात इलेक्ट्रॉन जब तीसरे कोष में आते हैं, सबसे बाहरी कोष के, तो दो एस में आ जाते हैं और कितने बचे पी के लिए, पांच। वो पांच इलेक्ट्रॉन जब तीन पी ऑर्बिटलों में जाएंगे तो सबसे पहले एक एक तीन में हो जाएगा, और पहले में पेयर हो जाएगा और दूसरे में पेयर हो जाएगा, तो लास्ट का अनपेयर होगा। तो दोनों के अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन ये इनसे ओवरलैपिंग करके और नए रासायनिक बंध बनाएँगे, जिससे अगर हम ये माने कि एक क्लोरीन का परमाणु इस तरीके से और दूसरा इस तरीके से उससे जुड़ा हुआ है, तो BeCl2 अणु की जो स्ट्रक्चर है वो इस तरीके से हो जाएगी कि ये, ये अगर बेरिलियम का परमाणु है तो एक इधर को क्लोरीन परमाणु और एक इधर को क्लोरीन परमाणु, अर्थात कैसी होगी? लाइनर, रेखीय स्ट्रक्चर होगी, और उसके मध्य में ये कोण होगा 180 डिग्री का। तो ये है BeCl2 अणु में sp संकरण। एक बार फिर समझ लीजिए आप, BeCl2 अणु में sp संकरण दिखाया गया है। बेरिलियम के चार का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो दो अर्थात one S two, two S two, two P X zero, two P Y zero और टू पी जेड जीरो। इसका मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है कोई भी। तो जो एक्साइटेड कंडीशन है, जब ये रासायनिक संयोग करता है ऐसी स्थिति में, अर्थात एक्साइटेड स्टेट में टू एस से एक इलेक्ट्रॉन टू पी में चला जाता है इस तरीके से। तो यहाँ पर ये दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं, तो एक एस ऑर्बिटल और एक पी एस ऑर्बिटल, जो कैसे थे? असमान ऊर्जा के। यहाँ पर आपस में मिलकर एक समान ऊर्जा के दो परमाणु ऑर्बिटल बना लिए इन्होंने, और ये कहला रहे हैं, ये कहलाते हैं एसपी संकर ऑर्बिटल। अब यहाँ पर दो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं, ये क्लोरीन के दो परमाणुओं से नए रासायनिक बंध कर, बनाकर ओवरलैपिंग करके, और क्या बनाते हैं? नए रासायनिक बंध, वैद्युत संयोजक बंध, और जिससे बेरिलियम क्लोराइड की अणु की जो संरचना है वो इस तरीके से होती है। कैसी? रेखीय, जिनमें ये जो सहसंयोजक बंध देख रहे हैं आप, बेरिलियम से क्लोरीन की तरफ, परमाणु की तरफ और इधर, तो ये इनके बीच में कितना कोण है? 180 डिग्री का कोण है। तो ये स्ट्रक्चर आप नोट करेंगे, देखेंगे ध्यान से। आगे देखिए sp2 संकरण या sp2 Hybridization. जब किसी परमाणु के बाह्य कोश पर असमान ऊर्जा के एक एस तथा दो पी ऑर्बिटल आपस में मिलकर एक समान ऊर्जा के तीन परमाणु ऑर्बिटल बनाते हैं, तो इस प्रकार बने परमाणु ऑर्बिटल कहलाते हैं sp2 संकर ऑर्बिटल, और ये घटना या प्रक्रम कहलाती है sp2 संकरण। Sp2 संकरण में अणु की ज्यामितीय संरचना ट्राइएंगुलर अर्थात त्रिकोणीय होती है और सहसंयोजक बंधों के मध्य 120 डिग्री का कोण होता है। उदाहरण के लिए जैसे boron trichloride BCl3, boron trifluoride BF3, जैसे C2H4 आदि में इनके परमाणुओं पर, अर्थात BCl3 में बोरॉन परमाणु पर, BF3 में बोरॉन परमाणु पर और C2H4 में कार्बन परमाणु पर sp2 संकरण होता है। जैसा मैंने अभी बताया था कि sp2 संकरण में अणु की ज्यामितीय संरचना कैसी होती है? त्रिकोणीय, त्रिभुजाकार या त्रिकोणीय, और सहसंयोजक बंधों के मध्य में जो कोण होता है वो होता है 120 डिग्री का। जैसे मैं यहां पर आपको BCl3 में sp2 संकरण का एग्जाम्पल समझा रहा हूं। यहां पर देखिए बोरॉन के एक परमाणु से क्लोरीन के तीन परमाणु जुड़े हुए हैं। इसका मतलब ये इंडिकेट कर रहा है कि बोरॉन में तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं जो क्लोरीन के तीन परमाणुओं से नए रासायनिक बंध बनाते हैं। लेकिन जब आप आद्यावस्था में बोरॉन परमाणु क्रमांक पांच का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं तो ये होता है दो और तीन, अर्थात one S two, two S two, two P X one, two P Y zero और टू पी जेड जीरो, इस तरीके से। एनर्जी लेवल के हिसाब से देखें तो यहां पर देखिए एस वन एस में ये दो इलेक्ट्रॉन हैं, टू एस में इस तरीके से दो इलेक्ट्रॉन हैं और टू पी, पी उपकोष में आप जानते हैं तीन ऑर्बिटल हैं, एक, दो और तीन, two P X, two P Y और टू पी जेड, इसमें ये एक इलेक्ट्रॉन है। तो जब हम ग्राउंड स्टेट में इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हैं तब पता चलता है कि बोरॉन में केवल एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, जो केवल ये संकेत देता है कि बोरॉन की Valency कितनी है, एक, और वो एक क्लोरीन परमाणु से जुड़ सकता है या नए रासायनिक बंध बना सकता है, जबकि जुड़ कितने से रहा है, तीन परमाणुओं से। इसका मतलब जो व्यवस्था है वो इससे भिन्न है। तो एक्साइटेड कंडीशन में क्या होता है, एक्साइटेड स्टेट में टू एस से एक इलेक्ट्रॉन निकलकर टू पी वाई में चला जाता है। अर्थात बोरॉन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो तीन, one S two, two S one, two P X one, two P Y one और टू पी जेड ज़ीरो, इस तरीके से। एनर्जी लेवल के हिसाब से देखें तो ये वन एस में दो इलेक्ट्रॉन हैं और टू एस और two P X Y Z में इस तरीके से। Two S, two P X, two P Y और two P Z. Two S में एक इलेक्ट्रॉन, टू पी एक्स में एक इलेक्ट्रॉन और टू पी वाई में एक इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ आप देख रहे हैं इनका एनर्जी लेवल भी बिल्कुल एक समान हो गया, एक लेवल में दिखाए गए हैं। और यहाँ एस उपकोष, एक एस ऑर्बिटल और दो पी ऑर्बिटल आपस में मिलकर एक एस प्लस दो पी ऑर्बिटल आपस में मिलकर sp2 संकर ऑर्बिटल, तीन sp2 संकर ऑर्बिटल बना रहे हैं। अर्थात इस तरीके से। ये तीन संकर ऑर्बिटल क्लोरीन के तीन परमाणुओं से रासायनिक संयोग करके तीन सहसंयोजक बंध बनाते हैं, जिससे BCl3 अर्थात बोरॉन ट्राइफ्लोराइड की जो ज्यामितीय संरचना है वो त्रिकोणीय हो जाती है। किस तरीके से? जिसके केंद्र में होता है बोरॉन का परमाणु, और इस तरीके से आप उनको दिखा सकते हैं। क्लोरीन के ये तीन परमाणु इस त्रिभुजाकार स्ट्रक्चर के कोनों पर और ब्रो, बोरॉन का परमाणु इस त्रिभुज के केंद्र में, जिनमें ये तीनों कोण 120 डिग्री के होते हैं। ये बोरॉन का परमाणु है। तो यहाँ आप दिखाएँगे BCl3 में sp2 संकरण।
एक बार फिर देख लीजिए, ये जो बोरॉन के तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं, एक एस और दो पी ऑर्बिटल, जो कैसे थे? असमान ऊर्जा के, जिन्होंने एक समान ऊर्जा के बनाए हैं। ये क्लोरीन के तीन परमाणुओं से नए रासायनिक बंध बनाते हैं, जिससे क्लो बी सी एल थ्री अणु की ज्यामितीय संरचना त्रिकोणीय हो जाती है। इस त्रिभुजाकार संरचना के केंद्र में बोरॉन का परमाणु होता है और तीनों कोनों की तरफ क्या होते हैं? क्लोरीन के तीन परमाणु। अर्थात ये जो सहसंयोजक बंध आप देख रहे हैं डार्क लाइन से, इनके बीच में 120 डिग्री का कोण होता है और इस अणु की संरचना कैसी होती है? त्रिभुजाकार होती है।